स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं क्लास आठ की गणित विषय की Whatsapp Quiz, जो कि इकतीस जुलाई से छः अगस्त की है। तो देखते हैं पहला प्रश्न। प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित में से कौन पूर्ण और उसके भाग के बीच संबंध को दर्शाता है? तो इसका उत्तर होगा रेखा ग्राफ। प्रश्न नंबर दो है, अवंती के पास ये चार कार्ड हैं। अवंती की चार संख्याओं की सबसे बड़ी संख्या में कौन सा कार्ड सैकड़े के स्थान पर रहेगा? सबसे बड़ी संख्या बनानी है तो इसके लिए हमको सैकड़े के स्थान पर जो संख्या आएगी वो आएगी छः। तो इसका उत्तर होगा ये। प्रश्न नंबर तीन है, एक ही ठोस के दो दृश्य ऊपर दिखाए गए हैं, ठोस क्या है? तो इस चित्र को हमको देखना है और इसकी जो सरफेस दिखाई दे रही है इसके अनुसार इसका उत्तर होगा बेलन। प्रश्न नंबर चार, प्रत्येक आधे घंटे में एक कॉफ़ी शॉप में बेचे जाने वाले पेय पदार्थों की संख्या के बारे में निम्नलिखित अवलोकन किए गए। सुबह साढ़े दस से यानी दस तीस से ग्यारह तीस बजे के बीच कुल कितने पेय पदार्थ बेचे गए? तो इस सारणी को हम देखेंगे, साढ़े दस से साढ़े दस से साढ़े ग्यारह का टाइम देखो कहाँ आता है, साढ़े दस से साढ़े ग्यारह के बीच में दो हैं इसमें कॉलम, इसमें एक में है नौ और छः पंद्रह और दूसरे में है ग्यारह और पंद्रह, तो पंद्रह पंद्रह तीस और ग्यारह इकतालीस, तो इसका उत्तर होगा इकतालीस। अगला प्रश्न है, दिए गए चित्र में न्यून कोण की पहचान कीजिए। चित्र को देखिए, इसमें से न्यून कोण जो नब्बे डिग्री से छोटा होता है वह न्यून कोण होता है, तो इसका आंसर होगा नंबर तीन। सिलेंडर के कितने फलक होते हैं? सिलेंडर के तीन फलक होते हैं, आंसर ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सही विकल्प को चुनिए, ये आउट ऑफ कोर्स है। इससे अगला प्रश्न पढ़ेंगे, प्रिया अपने घर जा रही है, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। घर जाने के लिए उसे निम्नलिखित में से किस निर्देश का पालन करना चाहिए? तो प्रिया जब यहाँ से प्रवेश करेगी तो पहले राइट में मुड़ेगी यानी दाएँ मुड़ेगी, उसके बाद फिर बाएँ मुड़ेगी, फिर वापस दाएँ मुड़ेगी। तो इसमें से पहला ऑप्शन सही होगा, दाएँ बाएँ दाएँ। अगला प्रश्न है, अमित ने केक ऑर्डर किया, उसने केक को अलग-अलग आकार के चार भागों में बांटा। यदि तीन भाग एक बटे दो, एक बटे चार और एक बटे आठ हैं तो केक का अगला भाग ज्ञात कीजिए। तो अगला भाग होगा एक बटे चार।
अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दस, आकृति में एक्स वाई डब्ल्यू जेड के समांतर है, कोण वी का मान ज्ञात कीजिए। तो कोण वी इसमें दिख रहा है, जो सम्मुख कोण है 123 का ऊपर दे रखा है, तो वी कोण भी 123 का होगा, इसमें से दूसरा ऑप्शन सही होगा। कौन सा विकल्प बहत्तर के सभी गुणनखंडों को दर्शाता है? तो बहत्तर के सभी गुणनखंड दो नंबर के ऑप्शन में सही हैं, एक दो तीन चार छः आठ नौ बारह अठारह चौबीस छत्तीस और बहत्तर, तो ये वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन तीन और नौ दोनों से विभाज्य है? तो इन दोनों में से जो विभाज्य है इन दोनों संख्याओं से चौथा ऑप्शन होगा इसका। एक निष्पक्ष पासे को फेंकने पर एक अभाज्य संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता एक बटे दो, चौथा ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चौदह, माइनस छत्तीस घात तीन भाग नौ की घात तीन, तो इसका हल करने पर क्या उत्तर आएगा? चार छः चार चौक सोलह चौको चौंसठ माइनस चौंसठ इसका उत्तर आएगा, तो ऑप्शन दूसरा इसका सही है। अगला प्रश्न देखिए, एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दो एक्स माइनस दो सेंटीमीटर, तीन एक्स प्लस वन सेंटीमीटर और चार एक्स प्लस दो सेंटीमीटर हैं। यदि त्रिभुज का परिमाप सैंतीस सेंटीमीटर है तो इसकी सबसे छोटी भुजा ज्ञात कीजिए। तो इसमें से ऑप्शन नंबर तीन छः सेंटीमीटर की सबसे छोटी भुजा होगी। अगला प्रश्न है, दिखाई गई स्थिति पर विचार कीजिए। आकाश अपने स्टोर पर जीन्स और जैकेट प्रत्येक पंद्रह सौ रुपये में बेच रहा है। उसने एक दिन में बारह जीन्स और आठ जैकेट बेचे। उस दिन अर्जित की गई राशि को ज्ञात करने के लिए किस गुणधर्म का उपयोग किया जा सकता है? तो इसमें हम वितरण गुणधर्म का उपयोग कर सकते हैं। यदि एक समकोण समद्विबाहु त्रिभुज का आधार छः सेंटीमीटर है तो इसका कर्ण ज्ञात कीजिए। तो आ, इसका कर्ण ज्ञात करने पर छः अंडर रूट दो सेंटीमीटर आएगा। प्रश्न नंबर अठारह, तीन x square y plus four x y square minus आठ एक्स वाई में क्या जोड़ा जाना चाहिए कि x बराबर दो और y बराबर माइनस एक पर व्यंजक का मान माइनस नौ हो। तो इसका उत्तर होगा माइनस इक्कीस, पहला ऑप्शन इसमें से सही होगा। आगे का प्रश्न देखते हैं। बस इसमें अठारह ही प्रश्न है। इस तरह से कक्षा आठ का विषय गणित का व्हाट्सएप बेस्ड असाइनमेंट कंप्लीट होता है। चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।